स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन, इसका भी हम स्केल वन बाई ट्वेंटी लेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, 90 सेंटीमीटर का कंक्रीट ब्लॉक लेंगे और 30 सेंटीमीटर की उसकी डेप्थ रहेगी। और जो पहला ऑफसेट है, ये जो पहला ऑफसेट है उसका जो, जो विड्थ रहेगा ये 15 सेंटीमीटर, ठीक है। इधर से भी दोनों तरफ से 15 सेंटीमीटर, उसकी जो हाइट है अगले ब्लॉक की वो 10 सेंटीमीटर, ठीक है। और ऑफसेट की जो विड्थ रहेगी, जो चौड़ाई रहेगी वो 5 सेंटीमीटर की, ठीक है। दोनों तरफ से 5-5 लेते हुए हम इस तरीके से ग्राउंड लेवल तक आएंगे। उसके बाद में 45 सेंटीमीटर जो हमने पिछले प्रीवियस वीडियो में भी बताया, उस प्लिंथ लेवल की हाइट लेंगे और ऊपर सेम उसी तरीके से 2.5 सेंटीमीटर की डीपीसी, उसका सीधा लाइन खींचते हुए हम उसके ऊपर टाइल्स वगैरह दिखा देंगे। अगर फाउंडेशन बना रहे हैं हम तब स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन का, उसके नीचे लाइम कंक्रीट 7.5 सेंटीमीटर की और नीचे जितना भी बचता है सॉइल फिलिंग हो जाएगी, ठीक है। और ये यहाँ पर 30 सेंटीमीटर की तुम्हारी वॉल की थिकनेस है। उसके ऊपर अगर, अगर फाउंडेशन से ऊपर अगर आपको बनाना है तो तो ठीक, अगर आप नहीं भी बनाते हो तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो उसके ऊपर जैसे ये साठ, साठ सेंटीमीटर जो लिखा हुआ है, यहाँ पर ही हम कंस्ट्रक्शन लाइन दे के इतना ही हम फाउंडेशन अगर स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन का आता है तो छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप बनाना चाहते हैं, आपके पास समय है, तो पूरा फिगर इस तरीके से बना सकते हैं और इसमें एक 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 चीज़ को मेंशन कर सकते हैं। अब मैं एक इस वीडियो में एक चीज़ और ऐड करूँगा। अगर ये ही अगर स्लैब के साथ में आ जाए कि स्लैब के साथ में एक स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन का या फाउंडेशन के साथ में एक स्लैब का सचित्र वर्णन कीजिए, ये इस तरीके से आ जाता है, उसका भी फिगर कीजिए, तो अब तब आपको क्या करना पड़ेगा, तब आपको इसी तरीके से ये जो फिगर है इसी तरीके से इसको आगे बनाना होगा। 60 सेंटीमीटर ये तुम्हारा सिल लेवल है, उसके ऊपर ये विंडो का साइज जैसे 1.2 मीटर की ये विंडो दे रखी है, ठीक है। इधर का जो पार्ट है, जो बाहर की तरफ का जो पार्ट होता है उसको रिवल और, और जो अंदर की तरफ होता है उसको जैम कहते हैं, ओके। यहाँ 10 सेंटीमीटर का लिंटल का थिकनेस लिया है और 60 सेंटीमीटर ये सनसेट हो गया। अब यहाँ पर करना क्या है, अगर आपको स्लैब के साथ में आ जाता है किसी भी फाउंडेशन का फिगर, तब आपको जहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन लाइन है यहाँ पर क्या करना है, 45 सेंटीमीटर और ऊपर जाके उसके सीधा लाइन खींचना है आगे और उसमें आपको क्या देना है, स्लैब। स्लैब की थिकनेस 12 सेंटीमीटर रखनी है और यहाँ पर, यहाँ पर स्लैब की थिकनेस 12 सेंटीमीटर रखनी है आपको और उसमें सीमेंट कंक्रीट दिखा देनी है और अगर हो सके तो उसमें थोड़ा सरिये का भी साइन दिखा देना और ऊपर उसके ऊपर एक और लाइन खींच के तब कंस्ट्रक्शन लाइन देना, दे देना। तो उसका मतलब ये हो जाता है कि ये जो अब हमने पूरा फिगर जो बना दिया है वो स्लैब स्लैब के साथ में विद फाउंडेशन है, ठीक है। तो फाउंडेशन के साथ में आपने स्लैब को भी मेंशन कर दिया है, अगर इतना आता है तो, ठीक है। अगर खाली फाउंडेशन आता है तो हम फाउंडेशन तक ही बनाएंगे, अगर स्लैब के साथ में पूछा जाता है तो हम इसी फिगर को स्लैब के साथ में जोड़ देंगे तो हमारा वो भी बन जाएगा। ओके।